हाय दोस्तों, वंस अगेन आज फिर मैं आप लोग के सामने एक नए टॉपिक के साथ आया हूँ। मैं अबरार हुसैन और आप लोग मेरे YouTube channel industrial safety classes पे हैं। दोस्तों, टॉपिक स्टार्ट होने से पहले मैं आप लोग को जैसे एज यूजुअल मैं बताता हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल्स को और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें जो भी आप लोग को डाउट्स हो, ताकि उस कमेंट के द्वारा मैं आप लोग को क्वेश्चन का जवाब दे सकूँ और आप अपना डाउट्स क्लियर कर सकें। दोस्तों, बेल आइकन भी साथ में दबाएं ताकि आपको जो भी मेरा नया अपडेट वीडियो रहे आप लोग को मिलता रहे। दोस्तों एज यूजुअल हर टॉपिक में जैसे मैं आप लोग को इंटरव्यू टाइप का क्वेश्चन बताता हूँ, इस टॉपिक में भी आप लोग को इंटरव्यू इंटरव्यू टाइप का क्वेश्चन दोस्तों लेगी। दोस्तों यहाँ पर मैं अपने चैनल के बारे में थोड़ा सा बता दूं कि Industrial Safety Classes में आप लोग को जो भी रहेगा आप लोग को प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगी, बुकिश नॉलेज थोड़ा सा कम रहेगा, बट जो जेन्युइन फील्ड में आप लोग को अक्सर देखने को मिलती है और अक्सर इंटरव्यू क्वेश्चन करते हैं। दोस्तों आज की टॉपिक है Fire Safety। यहाँ पे एक इंटरव्यू क्वेश्चन पूछते हैं कि Fire Training का ऑब्जेक्टिव क्या होता है। Fire Training का ऑब्जेक्टिव होता है किसी का लाइफ बचाना, प्रॉपर्टी इक्विपमेंट डैमेज होने से बचाना और एवैक्यूएशन कैसे किया जाता है इस ट्रेनिंग के माध्यम से हम लोग जानते हैं। दोस्तों आगे हम लोग बात करते हैं Fire. Fire क्या है? Fire क्या है? एक एक्सोथर्मिक कॉम्बिनेशन है, इसमें रिएक्शन होता है, रिलीज होता है लार्ज अमाउंट ऑफ हीट का, स्मोक का, लाइट का। तो ये होता है एक Fire अगर किस कहीं पे होता है तो ये सब घटनाएं होती रहती है। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन आती है, what is the question, what is the fire? तो जवाब होती है कि fire is three reaction of three element, oxygen, heat और फ्यूल। ये तीनों एलिमेंट के साथ ही Fire का लगती है, Fire होती है जब तीनों एक साथ में रहता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन और इंटरव्यूअर पूछता है Fire triangle. Fire triangle किसे कहते हैं? What is the fire triangle? तो Fire triangle का हम लोग का जवाब रहेगा कि Fire triangle उसे कहते हैं जिसमें हम लोग का तीन एलिमेंट का आइडेंटिफिकेशन होता है, यानी कि तीन एलिमेंट उसमें रहता है। फ्यूल रहता है, फ्यूल में जैसे paper जो भी कंबस्टेबल मटेरियल होते हैं, paper, wood, flammable gases, energy, heat होता है। क्योंकि हर जैसे हम लोग जानते हैं दोस्तों, हर पदार्थ का एक ignition temperature होता है जिसपे वो जलना स्टार्ट कर देता है, तो एनर्जी की जरूरत पड़ती है और ऑक्सीडाइजर यानी कि O2 Oxygen के, ये तीनों एलिमेंट को हम लोग पढ़ते हैं Fire triangle. ठीक है, इसमें कोई भी मिसिंग होता है तो Fire नहीं लगा, नहीं लग सकता है। एक यहाँ पे एक नया क्वेश्चन आती है और क्वेश्चन नए मेथड के तौर पे आजकल पूछा जा रहा है, द Fire टेट्राहाइड्रॉन कॉन्सेप्ट क्या है? तो दोस्तों मैं यहाँ पे आज क्लियर करूंगा। और इसको एक दूसरे नाम भी हम जानते हैं कि द कंबशन प्रोसेस, यानी कि आग लगने की प्रोसेस क्या है, कैसे आग लगती है। दोस्तों तीन एलिमेंट तो होते ही है, जैसे फ्यूल, Oxygen, temperature रहेगा, बट इसके लिए जरूरी है रिएक्शन, चेन रिएक्शन। जितनी देर तक रिएक्शन कंटिन्यू रहेगी तब तक ले आग लगा रहेगा। जैसे ये तीनों में से कोई रिएक्शन का ब्रेक होगा, यानी कि आपसी में से आप आपस में से कोई भी एक एलिमेंट अगर निकल जाता है तो आग ब्रेक हो जाएगी। That is called combination process.
दोस्तों यहाँ पे भी हम लोग को जानने की जरूर जरूरी होती है और ये इंटरव्यू टाइप का क्वेश्चन भी होता है, जैसे कि types of fire. Types of fire किसे कहते हैं, Fire कितने प्रकार के होते हैं? Fire जनरली चार प्रकार के होते हैं, ए बी सी डी, और कहीं कहीं आप लोग को ई भी मिलेगी तो बाद में हम लोग क्लियर कर लेंगे ई क्या होता है। दोस्तों क्लास ए यानी कि जनरल Fire, जैसे अगर आग में, वुड, लकड़ी में, पेपर में और भी सूखा पदार्थ में, क्लॉथ में अगर आग लगती है, that is called class A fire. Class B आपका फ्लेमेबल लिक्विड, यानी कि लिक्विड में आग लगती है, जैसे सॉल्वेंट हो गया, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, ग्रीस हो गया, उस टाइप के अगर कैटेगरी में अगर आग लगती है वहाँ पे तो उसको हम लोग कहेंगे class B. Class D, class C, class C यानी कि इसी के अंदर एक क्लास ई भी आ जाता है, इलेक्ट्रिकल, हालांकि इसको इंक्लूड करके रखा गया है, इसको सी में ही बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल और फ्लेमेबल गैस। अगर आपको गैस इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में या कोई एलपीजी सिलेंडर वगैरह जहाँ पे अगर आग लगती है उसको हम लोग क्लास सी में रखते हैं। गैसेस वगैरह में जो आग लगती है उसको सी कैटेगरी में रखते हैं। क्लास डी हो गया, अगर कोई मेटल हो गया, लोहा हो गया, आयरन हो गया, कोई चीज़ में अगर आग लगती है that is called class D हो गया। यहाँ पे एक और हम लोग आप लोगों को एक बहुत ही अहम इंपॉर्टेंट डिस्कशन होगा, स्टेज। दोस्तों जैसे कि हम लोग सभी लोग जानते हैं कि Fire एक्सटिंग्विशर के जहाँ पर यूज होता है इनिशियल स्टेज में होता है, और एक होता है आपको ब्लेज स्टेज। ब्लेज स्टेज में हम कभी भी Fire एक्सटिंग्विशर का यूज नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे इंटरव्यूअर क्वेश्चन करता है कि what is the type of stage of fire, तो हम लोग कह सकते हैं टू टाइप, एक इनिशियल स्टेज, एक होता है ब्लेज स्टेज। तो यहाँ पे हम लोग को बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि Fire एक्सटिंग्विशर कब इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि इनिशियल स्टेज पे तो हर Fire कैटेगरी को हम लोग को इनिशियल स्टेज जानने की जरूरत होती है। दोस्तों क्लास ए का इनिशियल स्टेज हो जाएगा दस जीरो से दस मिनट और ब्लेज स्टेज होता है ओवर द दस मिनट, यानी कि दस मिनट के बाद हम Fire एक्सटिंग्विशर बहुत बड़ा रूप ले लेता है, उसमें Fire एक्सटिंग्विशर इस्तेमाल नहीं कर सकते, काम नहीं करेगा। क्लास बी में जीरो से वन मिनट होता है, अगर ए, एक मिनट से ज़्यादा हो जाएगा तो हम उसमें बड़ा रूप में तब्दील हो जाएगा, कोई काम Fire एक्सटिंग्विशर नहीं करेगा। Same as usual class C में तीस सेकेंड तक इनिशियल स्टेज रहता है, ओवर द तीस सेकेंड जैसे हो जाएगा फिर उसमें क्लास ये नहीं करेगा, आपको Fire एक्सटिंग्विशर काम नहीं करेगा। Class E as usual electrical जिसे हम लोग इंक्लूड करके सी में रखते हैं, ई में डिपेंड करता है कि किस टाइप का नेचर ऑफ वहाँ पे आग लगी है, उस पर उसमें इनिशियल स्टेज और ब्लेजिंग स्टेज का कोई।